हमें दिया हुआ इस P and PB are tangents, tangents है from outside point P, यह हमने outside point P ले लिया और यहां से हमने tangent बना दिये PA और PB, दो tangent बना दिये, अब यह बोला कि such that PA equal to 10, P और A यह 10 दे दिया हमें, 10 cm, and APB 60 degree, और APB यह वाली value कितनी है, 60 degree लेगे, बहुत है, find the length of code AB, तब हमें यह वाला code AB, इसकी value find रहे है, तो देखो वह बहुत असान है, सबसे पहले हम solution में क्या लिखेंगे, join OP, पहले हमने OP पहले ही जोड़ दी थी, ठीक है, हम लिखेंगे join OP and let it intersect AB at Q, और यह intersect कर रही है, AB को Q दे, ठीक है, join OP and let it intersect AB at Q, ठीक है भी, अब बोल रहे है, now in PAB, अब देखो, PAB, PAB है ना, तो इसमें P और P वी equal होगे, PA और P, ट्रेंगल PAB में PA और P वी equal होगे, PA equal होगा हमारा, PB के, यहोगी, टेंजेंट्स है दोनो, टेंजेंट्स on same point, यह सेम exterior point, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, अब यह equal होगे, तो हमारा, देखो, PAB, जो एंगल है, PAB, equal होगा, एंगल PB क्योंगे, किसके, PB क्योंके, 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 आई-सो सेल्ट्रेंगल होगी, ठीक है, अब यह दोनों एंगल होगे, यह हमें 60 दिया होगे, तो एंगल सम प्रोपर्टी से हम लिखेंगे, एंगल P, प्लस एंगल A, प्लस एंगल B, equal to 180 दिया, और यह दोनों एंगल एंगल है, टू टाइम एंगल A कर देते हैं, चिक है, और यह एंगल होगा हमारा, P, P की value हो 60 दिया, और इक्वल टू 180 दिया, हम इसको सोल करेंगे, तो एंगल A की value कितनी आ जाएगे, हमारी 60 दिया, आपकेशोद, A, B, 60 दिया, और B और A एक्वल है, तो एंगल B, B, 60 दिया, तो हमारी आइसोसलट ढूत हैं, तो इक्विलेटरल ट्रेंगल होगे, तीनो एंगल 60 के आगे, ये भी, ये भी, ये भी, तो एक्विलेटरल ट्रेंगल होगे, तब हमारी AB, AB, AP और PB, तीनो एक्वल होगे, तो वैल्यू ओफ, AB is equal to 10 cm, ठीक है, आल साइड्सार एक्वल, एक्वल और